हेलो एवरीवन, आज हम बनाएंगे Masala Chai. सर्दी, गर्मी या बरसात, मौसम चाहे कोई भी हो, मगर चाय पीने का अपना एक अलग मज़ा है। Masala Chai का अपना एक अलग स्वाद होता है और आप भी बेहतरीन चाय पीना चाहते हैं तो इस रेसिपी को फॉलो करें, जिसके लिए हमें चाहिए, आइए देखें। पानी एक कप, दूध एक कप, छोटी इलायची दो, अदरक एक टुकड़ा, लौंग एक, चाय पत्ती दो टीस्पून, चीनी दो टीस्पून या स्वाद अनुसार, तुलसी के पत्ते पाँच, काली मिर्च के दाने पाँच, केसर के धागे, ये ऑप्शनल है। Masala Chai बनाने के लिए सबसे पहले एक पैन में एक कप पानी लें और उबाल लें। यहाँ मैं दो कप चाय बना रही हूँ। जितने पानी में उबाल आ रहा है, जितने हम अदरक, काली मिर्च, इलायची, लौंग को क्रश कर लेते हैं। पानी में उबाल आने के बाद क्रश की हुई सभी सामग्री को पानी में डाल दें। इसी के साथ तुलसी की पत्तियां भी डाल दें और मिक्स करें। अब यहाँ चीनी डालें। एक अच्छा उबाल आ जाए फिर इसमें चाय पत्ती डालें। चाय पत्ती डालने के बाद मीडियम फ्लेम पर दो मिनट उबालें। दो मिनट बाद इसमें कुछ केसर के धागे डालें। इसे आप स्किप भी कर सकते हैं। अब इस स्टेज पर एक कप दूध डालें। दूध डालने के बाद तीन से चार मिनट मीडियम फ्लेम पर और पकाएं। और चमचे की सहायता से हिलाएं। हमारी Masala Chai बनकर तैयार है। अब गैस बंद कर दीजिए और चाय को छन्नी की सहायता से छान लें।
और चाय को सर्व कीजिए। अब आपकी परफेक्ट Masala Chai बनकर तैयार है और आप इसका बिस्किट या अपने मनपसंद स्नैक्स के साथ एंजॉय करें। अगर आपको मेरी Masala Tea की रेसिपी पसंद आए तो आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you for watching और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।